Hello everyone, आज हम पढ़ेंगे English NCERT class fourth का chapter The Little Fir Tree. Shetty the magician was returning home when all of a sudden it began to rain. एक शेटी था जो कि एक म्यूजिशियन था, वो अपने घर वापस आ रहा था और फिर जैसे ही वो वापस आ रहा था तभी एकदम से बारिश पड़ने लगी। It rained heavily और बहुत ज़ोर से बारिश पड़ रही थी। Shetty looked around for a shelter and saw a pretty little fir tree. और फिर उसने, शेटी ने सोचा कि मेरे को कहीं पे कोई छायादार जगह मिल जाए जिससे कि मैं बारिश से बच सकूँ। तो उसने देखा एक छोटा सा प्यारा सा फिर का ट्री। शेल्टर का मतलब होता है कोई छायादार जगह है जहाँ पे आपको मतलब धूप से बारिश वगैरह से बचा जा सकते हैं। He ran towards it as fast as he could. और जैसे ही उसने उस फिर ट्री को देखा वो भागा बहुत ही ज़ोर से फिर ट्री की तरफ। सून द रेन स्टॉप्ड. और तभी तुरंत क्या हुआ, जल्दी ही बारिश रुक गई। Shetty was happy that he did not get wet. और शेटी को खुशी हुई कि वो गीला नहीं हुआ। वेट का मतलब होता है गीला। Thank you, you have been kind to me. फिर वो फिर ट्री को thank you बोलता है और वो कहता है कि आप मेरे लिए काइंड मतलब दयालु रहे। I would like to reward you. मैं आपको कुछ तोहफा देना चाहता हूँ। तो रिवॉर्ड का मतलब होता है तोहफा। Ask for four wishes and I will grant them, said the magician. फिर जो मजिशियन होता है, जादूगर होता है, वो ट्री से कहता है कि तुमने मुझे बचाया, तुम मेरे लिए बहुत अच्छे रहे, तो मैं तुम्हारी चार विशेस मतलब चार इच्छाओं को पूरा करूँगा, तुम जो चाहो वो मांग सकते हो। The sad fir tree had leaves like needles and no birds ever made their nest on it. तो जो फिर ट्री होता है वो काफ़ी ज़्यादा दुखी होता है। सैड का मतलब होता है दुखी होना, क्योंकि उसकी जो पत्तियाँ होती है ना वो सुई जैसी होती है। नीडल का मतलब होता है सुई, तो उसकी पत्तियाँ सुई जैसी होती हैं, इसलिए ना कोई भी जो चिड़िया होती है ना उसमें अपना घोंसला नहीं बनाती है। नेस्ट का मतलब होता है घोंसला। So it said, I wish I had green leaves like many other friends. तो वो कहता है कि काश मेरे पास ऐसी हरी हरी पत्तियाँ होती जैसे मेरे बाकी दोस्तों के पास हैं। Next morning its wish was granted. अगली ही सुबह उसकी जो विश है वो पूरी हो गई। Soon a goat came along and ate all the green leaves. फिर तभी क्या हुआ, बहुत ही जल्दी एक बकरी आ गई और उसने सारी की सारी हरी पत्तियाँ खा ली। Oh dear, said the fir tree, I wish I had old golden leaves as goats do not eat golden leaves. फिर वो कहता है कि काश मेरे पास पहले जैसी ही सुनहरी पत्तियाँ होती, क्योंकि वो वाली पत्तियाँ तो ये जो बकरियाँ हैं इनको खाती नहीं हैं। When the little fir tree woke, uh, woke up in the next morning, it was surprised to see gold leaves. फिर जो जो फिर ट्री था वो अगली सुबह जागा तो उसने देखा कि उसकी जो गोल्डन लीव्स थी वो वापस आ गई। How happy I am it said. फिर वो कहता है मैं तो बहुत खुश हो गया हूँ अब। A man came along and stole the golden leaves. फिर एक आदमी आता है और फिर गोल्ड लीव्स जो है उसको चुराने के ले जाता है। I wish I had glass leaves instead, man do not steal glass leaves. फिर जो पेड़ होता है वो कहता है काश मेरे पास ग्लास की लीव्स होती, मतलब कांच की लीव्स होती, क्योंकि अगर कांच की होती तो कोई भी आदमी उसको चुराता नहीं। The next day its leaves sorry the next day its glass leaves shone in the bright sun. फिर क्या होता है नेक्स्ट डे उसकी जो लीव्स होती हैं वो मतलब वैसी हो जाती हैं, ग्लास की बन जाती है। मगर फिर अगले दिन क्या होता है, सूरज की तेज़ रोशनी में वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ चमक रही होती है, क्योंकि अब वो तो ग्लास की बन गई होती है। How happy I am it said. फिर वो कहते हैं मैं तो बहुत खुश हूँ। At night the wind blew, woohoo, all the glass leaves broke. और फिर रात में क्या हुआ, हवा बहुत ही तेज़ी से चली और फिर सारी की सारी जो लीव्स थी वो तो कांच की थी, इसलिए वो टूट गई। Oh dear said the fir tree, I like my old needle needle like leaves best, for goats do not eat them, no man can steal them, and the wind will not do them no harm. तो फिर वो कहता है कि काश मेरे पास पहले जैसी ही मेरी जो नीडल वाली पत्तियाँ थी वही हो जाती, अगर वो हो जाती तो कितना अच्छा रहता, ना ही कोई गोट खाती, ना ही कोई आदमी चुराता और ना ही कोई विंड मेरी पत्तियों को तोड़ पाती। The tree went to sleep. When it woke up the next morning, it had all its needles back again. फिर जब वो ट्री सो जाता है रात में और जब वो सुबह सो के उठता है तो वो देखता है उसकी जो नीडल वाली लीव्स होती हैं वो वापस आ गई होती हैं। Oh I never was so happy said the little fir tree. फिर वो जो लिटिल ट्री कहता है, लिटिल फिर का जो ट्री होता है वो ये बोलता है कि वाओ कितना अच्छा हो गया, मैं आज बहुत खुश हूँ, इतना खुश मैं कभी नहीं हुआ। तो इसकी छोटी सी समरी देखते हैं। इसमें क्या होता है, एक मजिशियन होता है, मतलब जादूगर होता है, वो जा रहा होता है अपने घर वापस, तभी बारिश पड़ने लगती है। उसे एक फिर का ट्री दिखता है और वो उसके नीचे चला जाता है और वो बारिश से बच जाता है। तो फिर वो मजिशियन ट्री से कहता है, फिर ट्री से, कि मैं तुम्हारी चार विशेष पूरी करूँगा क्योंकि तुमने मुझे बारिश से बचाया है। तो फिर ट्री कहता है कि काश मेरी जो पत्तियाँ हैं वो अच्छी हद हरी होती, सुंदर सुंदर, जैसे मेरे दोस्तों की हैं। तो वो फिर जब वो सो के उठता है सुबह तो उसकी पत्तियाँ ऐसी हो जाती हैं सुंदर सुंदर हरी हरी, मगर क्या होता है कि बकरी आके उसकी सारी पत्तियाँ खा जाती हैं। फिर वो बड़ा दुखी होता है। फिर वो कहता है कि काश मेरी जो पत्तियाँ होती हैं वो सोने की होती। तो फिर वो जब नेक्स्ट सुबह सो के उठता है तो सोने की पत्तियाँ हो जाती हैं उसकी। तो एक आदमी उसकी पत्तियाँ चुरा के ले जाता है। फिर वो कहता है ये बताओ मेरी पत्तियाँ चुरा के ले गया, काश मेरी पत्तियाँ शीशे की होती तो कोई चुराता भी नहीं। तो अगली मॉर्निंग उसकी पत्तियाँ शीशे की हो जाती हैं, मगर रात में बहुत तेज़ हवा चलती है और उसकी पत्तियाँ सारी की सारी टूट जाती हैं। फिर वो कहता है काश मेरी अपनी पहले जैसी नीडल वाली ही पत्तियाँ होती, सुई जैसी, ना ही कोई उसे खाता ना चुराता और ना ही वो टूटती। तो फिर उसकी पत्तियाँ अगली सुबह वैसी ही नीडल जैसी हो जाती हैं और फिर वो बहुत खुश होता है।
तो इसके नए वर्ड्स देखते हैं। प्रिटी प्रिटी का मतलब होता है सुंदर। नीडल का मतलब होता है सुई। लीव्स का मतलब पत्ती। गोल्ड का सोना। स्टोल का चुराना। तो इसमें हमें देखिए, हमें करेक्ट आंसर को टिक करना है। तो इसमें क्या है? The pretty little fir tree was happy with golden leaves but but क्या था इसका? जो गोल्डन लीव्स है वो हैप्पी तो था, मगर उसकी चुरा ली थी। तो थर्ड वाला ऑप्शन होगा a man stole them the fir tree was sad fir tree दुखी था। क्यों दुखी था? क्योंकि उसकी जो नीडल लाइक लीव्स थी ना उसकी, सुई जैसी लीव्स थी तो सेकंड वाला because it had needle like leaves फिर थर्ड है the fir tree was not happy with the gold leaves जो फिर ट्री था वो गोल्ड लीव्स से हैप्पी नहीं था। क्यों? क्योंकि मैन ने चुरा ली थी। अब मैन स्टोल देम तो इसका होगा ऑप्शन सेकंड वाला। अब हमारे ये तो फिर पूरा ग्रामर का पार्ट है तो हमारी एक्सरसाइज हो गई कंप्लीट तो आपको कैसा लगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.